आंकड़े भले ही महंगाई से मामूली राहत दिखा रहे हों, अभी कुछ दिन पहले खुदरा महंगाई के आंकड़े आए, डब्ल्यूपीआई के आंकड़े आए, जिसमें ये बताया गया कि महंगाई कम हो रही है, लेकिन कई ऐसे दरवाजे खुल रहे हैं जहां से महंगाई अब सीधे आपको देख रही है। जैसे पहली मार TV चैनल देखने वालों पर, दूसरी मार बिजली के ग्राहकों पर। दरअसल प्रमुख टीवी ब्रॉडकास्टर TV चैनल्स के रेट में वृद्धि कर रहे हैं, इससे टीवी रीचार्ज कराने का मंथली सब्सक्रिप्शन पैक महंगा हो सकता है। दूसरी तरफ महंगी बिजली भी दरवाजे पर दस्तक दे रही है। टाटा पावर ने महाराष्ट्र के बिजली नियामक Maharashtra Electricity Regulatory Commission से Fuel-adjustment Charges को आसान बनाने की मांग की है। ऐसी मांग क्यों की है? ताकि बिजली खरीदने की लागत की रिकवरी हो सके। बिजली दरों की कीमतों में बढ़ोतरी की तैयारी क्यों हो रही है सर इस समय?
बिजली कंपनियों को पहले भी सरकार ने इस बात की छूट दी थी कि वो अपनी, अपनी दरों में बढ़ोतरी करें। यहाँ प्राइवेट कंपनी पहली दिख रही है टाटा पावर, जिसके पास देश के कुछ बाज़ारों में बिजली वितरण और उत्पादन का बाजार है। टाटा पावर अपनी जो कच्चे माल की लागत है, कोयले की लागत है और बिजली की लागत में जो बढ़ोतरी आई उसे बढ़ोतरी के लिए तैयारी कर रही है। उसने महाराष्ट्र का जो electricity Regulatory Commission है उस कमीशन को ये रिक्वेस्ट किया है या अपील की है कि वो बिजली की दरें बढ़ाने के फैसले पर या पर मंजूरी दे। अगर इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटर ये मंजूरी देता है तभी बिजली दरें बढ़ेंगी, और एक बार अगर राज्यों में बिजली की दर बढ़ना शुरू हुई तो फिर अन्य राज्यों के जो प्रमुख प्रोड्यूसर और डिस्ट्रीब्यूटर हैं वो भी कीमतों में, में बढ़ोतरी करेंगे। कोयला रिकॉर्ड ऊंचाई पर और कीमतों पर कंपनियों ने खरीदा है। भारत में भी कोयले की कीमतें बढ़ी हैं, इसलिए देर सबेर ज़्यादातर बिजली बोर्डों को या बिजली घरों को अपने यहाँ बिजली की कीमतें बढ़ानी पड़ेंगी।
सर चैनल्स के रेट्स भी बढ़ जाएंगे?
कुछ कंपनियों ने बढ़ा दिए हैं। सोनी और जी ने अपने कुछ बुके में चैनल 10 से 15% तक की कीमतें बढ़ा दी हैं। टीआरआई और चैनल, चैनल सर्विसेज दे रही कंपनियां या जो ब्रॉडकास्टर हैं उनके बीच में इसको लेकर खासी खींचतान चल रही है। लेकिन अब कुछ कंपनियों ने अपने अलग-अलग बुकेज में जब, में जब दरें बढ़ाना शुरू कर दी हैं तो अब आपका जो रिचार्ज है, जो आपका, आपका DTH recharge है या जो आप चैनल देख रहे हैं, उनकी दरें भी आने, आने वाले समय में बढ़ने वाली हैं।